नमस्ते, welcome to SANGITA FASHION। आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये बहुत खूबसूरत Blouse design की sleeveडिजाइन है। इस Blouse design की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। अगर आपको ये Blouse design पसंद आ रही हो तो ये मैंने कैसे बनाया है ज़रूर देख लेना। हाँ, और ये, ये स्लीव्स में साढ़े सात इंच की बना रही हूँ। ये आज मैं कुछ अलग फोल्ड के साथ आपको ये sleeveडिजाइन बनाना दिखा रही हूँ। अस्तर का कपड़ा कम लेकर जो ब्लाउज़ का फैब्रिक है वो थोड़ा ज़्यादा लेकर इस टाइप से भी आप, आप अस्तर जॉइंट कर सकते हैं। फिर अस्तर को जॉइंट करने के बाद हम सेंटर से ये इस, इस तरह से स्लीव्स का सेंटर निकाल लेंगे। फिर डेढ़ इंच, इंच नीचे की साइड और डेढ़ इंच ऊपर की साइड कुछ इस तरह से उसका आकार निकालना है। साढ़े चार सौ वो तक वो दोनों का आकार होके यहाँ से सवा दो और उधर से सवा दो इस तरह से आकार लेकर ये डायमंड शेप बनाना है। डायमंड शेप स्क्वायर आप दोनों बोल सकते हैं। ये, और ये शेप बनाने के बाद कुछ इस तरह से इसको आकार देना है। ये आकार देने के बाद अब हम इसके ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे। डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने ये, ये लेस ली हुई है जो हमने ब्लाउज़ में, ये ब्लाउज की जो डिज़ाइन है उसमें इस्तेमाल की हुई थी, वही लेस मैं आज इसके साथ, लेस के साथ स्लीव्स पे भी हम काम करेंगे। ये अब इसको कट करके इस तरह से ये सेट करना है। फिर उसके ऊपर डबल टिप लगा लेनी है। डबल टिप के बाद अब उस, उसी स्टाइल में इस तरफ से भी हमें इसी तरह से ये लेस लगा लेनी है। ये दोनों साइड से सेम अंतर पे और दोनों साइड से ये उसी तरीके के साथ ये लेस लगा लेनी है। लेस लगाने के बाद अब हम डिज़ाइन में और एक और लेस लगाएंगे तो वो किस स्टाइल से देखिए, एक दूजे के ये जो डिज़ाइन है वो एक दूजे के ऐसे सामने रखकर और डिज़ाइन बनाकर हम ये लेस लगाएंगे। लेस लगाने के लिए हमने जो आकार निकाला था वक्राकार, उसी आकार में ये लेस को ढालना है। फिर जो हमने स्क्वायर बनाया था, हाँ, उस स्क्वायर, स्क्वायर में ये पहले से ही लेस को देखिए इस तरह से मोड़कर और आप लेस को लगा सकते हैं, तभी लेस हमें जो चाहिए उस आकार में ढल जाती है। ये और फिर उसके बाद इस तरह से टिप लगा लेनी है। देखिए मैंने एक इस तरह से टिप लगा ली है।
अगर आपको मेरे ऐसे ही Blouse design, sleevedesign पसंद आ रहे हो, जो मैं आपको बहुत easy और सिंपल तरीके के साथ बनाना सिखाती हूँ, तो अगर आपको ऐसे ही ब्लाउज़ और sleevedesign पसंद आ रहे हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में जिन्हें Blouse design पसंद है उनके साथ तो ज़रूर शेयर कीजिएगा और ऐसे ही देखते रहिएगा। सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.